तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के समस्त प्रीवियस ईयर यानी कि पिछले साल का political science यानी rajniti shastra का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, question paper प्रस्तुत करूंगा, जो कि ba 1st year के 1st semester का है। इस वीडियो से आप लोगों को कई सारे आइडिया लगेंगे और कई सारी जानकारी भी मिलेंगी। सबसे पहले तो आपको पता चल जाए कि भैया political science का जो पेपर होने वाला आने वाले दिनों में वो किस प्रकार का आएगा, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाएंगे और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो कॉमन है, मतलब कि हमेशा पूछे ही पूछे जाते हैं, वो आपको मिलेगी जानकारी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो हेल्प ज़रूर मिलेगी, ठीक है। देख लीजिए, पहला पेज आपको कुछ इसी प्रकार को देखने को मिलेगा। जब भी आप पेपर देने जाएंगे उसमें यही लिखा रहेगा कौन से सेमेस्टर का आपका पेपर है, कौन से वर्ष का है, सब्जेक्ट कौन सा है और प्रश्न पत्र यानी question paper का क्या क्या नाम है और कितने घंटे का समय मिलेगा, पूर्णांक कितने का होगा, यही सबसे पहले पेज में लिखा होता है, आपको पढ़ लेना है, ठीक है, आप लोगों के समझते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट आपका political science है, प्रश्न पत्र का नाम है Indian national movement and constitution of India और 1st semester का पेपर है। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, उनको पढ़ लेना है। सबसे पहले अतिलघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अतिलघुत्तरीय क्वेश्चन का आंसर करने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी गई हैं कि भैया कितने क्वेश्चन कितने शब्दों में लिखना, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, आपको पढ़ लेना, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को सबसे पहला प्रश्न है कि खिलाफत आंदोलन के दो प्रमुख कारण बताइए। आज के इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे इस मॉडल पेपर से कि कौन-कौन से इस मॉडल पेपर से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, बस, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमेशा तो नहीं पूछा गया है, लेकिन कुछ परीक्षाएं उसमें पूछा गया है, इसलिए इस क्वेश्चन को हम 80% महत्वपूर्ण रखेंगे कि 80% उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में वर्णित मौलिक कर्तव्यों का वर्णन कीजिए। गारंटी वाला क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आएगा, ध्यान सुनेंगे। भारतीय संविधान के या फिर भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्य बताइए, मौलिक अधिकार बताइए। ये दो कॉमन क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार। ये तो रामबाण है, हमेशा पूछे जाते हैं, दोनों तैयार कर लीजिएगा, आपके 8 से 10 नंबर पक्के हो गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि लोक हितकारी राज्य का क्या अर्थ है, फिर राज्य की परिभाषा दीजिए, फिर राज्य का क्या तात्पर्य है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। तो लोक हितकारी राज्य क्या है, नॉर्मल है, फिर राज्य का तात्पर्य क्या है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो आपको राज्य के बारे में परिभाषा और राज्य की विशेषता तैयार कर लेना है, ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण साबित हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रपति पद के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए। अगर आप एक राष्ट्रपति किसी देश का, भारत देश को लेकर चलते हैं क्योंकि भारत देश से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, तो भारतीय, भारत देश का अगर आपको एक रा-, आप राष्ट्रपति बनना चाह रहे हैं तो आपके लिए क्या, आपको क्या-क्या योग्यताएं जो है उनको क्वालिफाई करना पड़ेगा, मतलब क्या-क्या आपके अंदर योग्यताएं होनी चाहिए, कितना आप पढ़े लिखे होने चाहिए, कितनी एज होनी चाहिए, ठीक है। ये सब कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, दिशा निर्देश हैं, जिनको आप लोग, आ, पालन करेंगे तभी आप एक राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बन सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए योग्यताएं क्या-क्या होनी चाहिए ये आपको लिखना, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मफ, ठीक है, मत्स्य, न्याय क्या है, मत्स्य, ठीक है, मत्स्य न्याय जो है एक कॉमन क्वेश्चन तो नहीं है, लेकिन इस दो, दो तीन साल से मैं देख रहा हूँ ये लगातार रिपीट हो रहा है, तो समय तो थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे, तो इग्नोर भी कर देंगे, ठीक है आप लोग।
अब आ जाएँगे हम खंडबा की ओर। खंडबा में आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन और सेम टू सेम इसमें भी वही मामला है कि पहले आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाएँगे कि भैया कितने क्वेश्चन हैं और कितने क्वेश्चन का आंसर करना है लघु उत्तरीय में से, उसका उत्तर देने पे आपको कितने नंबर मिलेंगे, ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिर क्वेश्चन की ओर बढ़िए। तो पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का, जो कि रामबाण है, हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन कि भारत छोड़ो आंदोलन पर एक निबंध लिखिए। ये कॉमन क्वेश्चन हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रामबाण होते हैं, हमेशा आते आते हैं, ठीक है। तो ये उसी टाइप का क्वेश्चन हमेशा आता है, तो हंड्रेड परसेंट पर फंसेगा, नोट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना और उसकी विशेषता। हालाँकि हमेशा तो नहीं आता, लेकिन ज़्यादातर परीक्षा में पूछा गया, इसलिए इसको हम नब्बे प्रतिशत कैटेगरी में रखेंगे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना और उसकी विशेषता दोनों आपको पढ़ लेना है और आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी इस क्वेश्चन से, ठीक है। मतलब कि उम्मीद ज़्यादा है कि प्रश्न फंसेगा क्योंकि हमेशा आता है, ठीक है। नोट कर लीजिए इसको भी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि समानता के मौलिक अधिकारों की व्याख्या कीजिए। ऐसा क्वेश्चन तो नहीं आने की कोई गारंटी है, लेकिन इतना आएगा जरूर, जो मैंने आपको ऊपर बताया कि मौलिक अधिकार बताइए और मौलिक कर्तव्य बताइए, ऐसा क्वेश्चन आएगा, नोट कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट उम्मीद है फंसेगा मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य। मैं ऊपर भी बता चुका हूँ, फिर से बोल रहा हूँ। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कैसे होती है, उसके कार्यों का वर्णन कीजिए। यानी कि भारतीय प्रधानमंत्री जो होता है उसका सिलेक्शन कैसे होता है, नियुक्त कैसे होती है, ठीक है, और उसका नियुक्त कौन करता है। तो सिंपल सी बात है कि पहले तो भाई जनता के द्वारा वोटिंग किए जाते हैं, ठीक है। वोटिंग करने के बाद मामला जाता है संसद में, वहाँ पर डिसीजन यह लिया जाता है कि कौन कौन उम्मीदवार हैं और वहीं फिर डिसीजन लिया जाता है कि कौन प्रधानमंत्री बनेगा, ठीक है। तो मेन तो पहले जनता ही है, ठीक है, उसके बाद फिर वहाँ निर्णय लिया जाता है, ठीक है, कि इस पार्टी का भाई एक ही पार्टी में कई सारे उम्मीदवार होते हैं तो उसमें से ये सेलेक्ट किया जाता है कि कौन बनेगा, ठीक है, किसने ज़्यादा भी, कौन विकास ज़्यादा कर सकता है, किसके बाद पॉलिटिक्स या फिर पॉलिटिकल क्षेत्र में उसको नॉलेज ज़्यादा है, या फिर पॉलिटिकल क्षेत्र में अपना करियर कितने वर्षों से वो उसमें मतलब कि करियर कितने वर्षों से उस क्षेत्र में जुड़ा हुआ है और उसको कितना एक्सपीरियंस है, जनता के लिए क्या कर सकता है, कितना सोच सकता है, तो ये वहीं पर नियुक्त करके उसे ही नियुक्त किया जाता है जो देश का भविष्य बना सके, ठीक है। तो नियुक्त तो सबसे पहले वोटिंग जनता के माध्यम से होती है, फिर फाइनल निर्णय संसद में होता है और फिर इसी तरह आपको लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है कि प्रधानमंत्री के कार्य क्या क्या होते हैं, ये भी रामबाण क्वेश्चन है। दो प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं, पहला नियुक्त, दूसरा कार्य, और तीसरा एक और क्वेश्चन हो सकता है कि प्रधानमंत्री होने के लिए क्या क्या योग्यताएँ होनी चाहिए, ठीक है। कार्य आ सकता है, ठीक है, उसके कार्य क्या क्या हैं, शक्तियाँ क्या क्या हैं, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, तो ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला प्रश्न है कि लोकसभा अध्यक्ष की शक्तियों और स्थितियों का निरीक्षण कीजिए।
मतलब एक जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है उसके पास पावर क्या क्या है उसके बारे में लिखना है। ये भी आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड है, ठीक है, तो नोट कर सकते हैं इसको भी। अगला क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि भारतीय संविधान में यानी कि भारत का जो संविधान लिखा गया है उसमें राज्यपाल, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, हाई कोर्ट का जो, ठीक है, मेन जो जज होता है या सर्वोच्च न्यायालय का जज होता है, तो उन सभी के बारे में बाकायदा संविधान में वर्णन किया गया है कि कैसे नियुक्त की जाएगी, कितनी योग्यताएँ होनी चाहिए, क्या-क्या कार्य है उनके पास, क्या-क्या पावर है। तो इसी तरह आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में राज्यपाल जो होता है उसकी शक्तियाँ और भूमिका का वर्णन कीजिए, उसके पास क्या-क्या पावर होती हैं और उसका रोल क्या है। राज्यपाल अगर वो है तो उसका वो किस लिए राज्यपाल, उसका कार्य क्या है, ठीक है, भूमिका क्या है, उसके पावर क्या क्या है, ये आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन यहीं पर प्रस्तुत है कि भारतीय सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय मतलब आप लोग समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के अधिकारों का परीक्षण कीजिए, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के पास क्या क्या अधिकार हैं। और यहीं पर एक क्वेश्चन और ऐड करना चाहूँगा, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय की जगह उच्च न्यायालय, ठीक है, मतलब कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, दोनों रामबाण क्वेश्चन साबित होंगे। ऐसे ही आ सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि उच्च न्यायालय के अधिकारों का वर्णन कीजिए, या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय का जज होने के लिए यानी कि न्यायाधीश बनने के लिए क्या क्या योग्यताएँ होनी चाहिए, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। उसके बाद खंड सा आ जाएंगे। खंड सा में आपको दीर्घ उत्तरीय, जिनको विस्तृत उत्तरीय बोलते हैं, क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पहले तो आपको इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, दिशा निर्देश कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। और पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में वर्णित राज्यों या फिर राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की व्याख्या कीजिए और यह मौलिक अधिकारों में किस प्रकार भिन्न है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में। नीति निर्देशक जो तत्व होते हैं उनके बारे में भी पूछा जाता है। भारतीय संविधान में जो वर्णन किया गया है राज्य के कुछ नीति निर्देशक तत्व हैं उनके बारे में लिखना भी महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, ठीक है। तो एक पेज इसका गायब हो गया, वो है नहीं, ठीक है, लेकिन फिलहाल इतने ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अगर आप इनको ही तैयार कर लेंगे तो आप पासिंग मार्क पक्के हैं, ठीक है। और इन सभी का आंसर अभी के लिए अगर आप लेना चाह रहे हैं तो अभी के लिए आपको इंटरनेट पे इन सभी क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, ठीक है, और वहाँ से आप लोग सर्च करके पढ़ लीजिएगा। फिलहाल हमारी जो क्वेश्चन आंसर वाली क्लासेस चल रहे हैं डेली, उनको भी ज्वाइन करिए, वहाँ से भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। हर सब्जेक्ट की क्लासेस चल रही हैं, वहाँ पर आपको क्वेश्चन भी मिल रहे हैं महत्वपूर्ण और उसका उत्तर भी मिल रहा है और विथ पी डी एफ से भी मिल रही है, ठीक है। और एक नीचे और मॉडल पेपर मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दूंगा, ये भी एक यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर है, थोड़ा कम क्लियर है, लेकिन मैं आपको जब सेंड कर दूंगा तो आप लोग इसको भी पढ़ लीजिएगा। इनमें दिए गए क्वेश्चन उनको भी तैयार कर लेंगे तो थोड़ी बहुत हेल्प आपको इस मॉडल पेपर से भी हो जाएगी, ठीक है। इसमें न्याय की परिभाषा क्या है, अधिकार की परिभाषा दीजिए, ठीक है, राज्य व्यवस्था के उत्पत्ति और विकास के बारे में बताइए, द्विदलीय बहुदलीय व्यवस्था क्या होती है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण। संप्रभुता क्या है, ये भी कुछ क्वेश्चन है इसमें जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्जाम में, तो इनको भी आप लोग तैयार कर सकते हैं, ठीक है। भाई आपको इतना ज़रूरी जानना होता है कि भाई महत्वपूर्ण प्रश्न कौन से हैं, कौन से तैयार करें, तो वो मैं आपको बता ही दे रहा हूँ कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, किनको तैयार करना है। बाकी क्वेश्चन तो सीरीज में बुक में आपको 100, 200, 300 क्वेश्चन मिलेंगे और 100, 200, 300 क्वेश्चन तैयार कर पाना पॉसिबल नहीं है। उसमें से सभी स्टूडेंट यही जानना चाह रहे हैं कि कोई हमको कास्ट ये बता देता सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन में से कि कौन से महत्वपूर्ण है, कितने इनमें से आने के चांस है, ठीक है। तो फिलहाल वो मैंने आपको बता ही दिया कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न किनके ज़्यादा आने के चांस है। बस इतना ही तैयार कर लीजिए, आपको हेल्प मिल जाएगी। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।